इंडियन प्रीमियर लीग की सबसे सफल फ्रेंचाइजी में से एक कोलकाता नाइट राइडर्स के ओनर शाहरुक खान अकसर किसी ना किसी वज़ा से सुर्खियों में च्छाए रहते हैं। इन दिनों शाहरुक खान बॉलिवुड की कई प्रोजेक्ट में एक साथ काम कर रही हैं। वो शूटिंग के लिए अमेरिका गए हुए हैं। हालांकी उनके फैंस के लिए बुरी खबर ये है कि शूटिंग के दौरान शाहरुक खान एक हादसे के शिकार हो गए और इस हादसे में शाहरुक खान के नाक में चोट लग गई है। मिली जानकारी के अनुसार इस हाथसे के बाद से शाहरुप खान को अस्पतार में भरती करा दिया गया है। सुत्रों की माने तो शाहरुप खान खत्रे से बाहर है। वहीं उनके टीम का हिस्सा रह चुके रिंकू सिंग ने भी यहाँ पर शाहरुक खान के लिए अपना बयान जारी करते हुए काफी ज्यादा अफसोस जाहिर किया, उन्होंने कहा कि वहां मेरे पिता के समान है, उन्होंने मुझे IPL के दौरान, बेटे का दर्जा दिया था और आज जब वहां मुसीबत में हैं, तो मैं उनसे मिलने नहीं जा पा रहा हूँ, यहां मेरे लिए बेहत दुख्त की बात है, लेकिन मैं फिर भी जितनी जल्दी होगा मैं शाहरुक सर से मिलूंगा और मैं यहीं चाहता हूँ कि, वह जन से जन्द रिक्वरी करें क्योंकि हमा वह किसी देवता से कम नहीं है, और मैं ही नहीं पूरा भारत यहीं चाहता है कि शाहरुक सर जल्दी ही रिक्वरी करके भारत लोटे इस तरह से रिंकु ने अपना बयान जारी कर शाहरुक को लेकर अपने दिल की बात कही है, वैसे आप सभी शाहरुक की रिक्वरी के लिए क्या कहना चाहेंगे कमेंट सेक्षन में बताईएगा